तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजिश और सौगत है आपका कैलिपुर्णिया थ्रटी में आज कुछ ऐसी बाती करते हैं जो दुल को छू जाती है कि जो चाहा कभी पाया नहीं, जो पाया कभी सोचा नहीं जो सोचा कभी मिला नहीं और जो मिला कभी रास आया नहीं जो खोया वो याद आता है और जो पाया वो संभाला चाहता नहीं कोई अजब सी पहली है जिन्दगी जिसको कोई सुल्जा आता नहीं जीवन में कभी समझोता करना पड़े दोस्तो कोई बड़ी बात नहीं क्योंकि जोगता वह ही है जिसमें चान होती है अकर तो मुर्दों की पैचान होती है जिन्दगी जीने के दो तरीके होते पहला जो पसंद है उसको हसिल करना सिखिए पर दूसरा जो हसी ले उसे पसंद करना सिखिए जिन्दगी जीना आसान नहीं होता बिना संगर्ष कोई महान नहीं होता जिन्दगी बहुत कुछ सिखाती है कभी हसाती है तो कभी रुलाती है पर जो हर हाल में खुश रहने, रहते है जिन्दगी उनके आगे सर जुकाती है चेहरे की हसी हर गम चुडाओ, बहुत कुछ बोलो पर कुछ ना चुपाओ, खुद ना रोटो कभी पर सक को मनाओ, राज यही है जिन्दगी का, बस जीते चले जाओ, बस जीते चले जाओ गुजरी हुई जिन्दगी को कभी यात मत करना, तक्दिर में जो लिखा है, उसकी फर्यादना करना जो होगा वो होकर रहेगा तो कल की फिकर में आपने आज की हसी परबाद न कर क्योंकि हंस मरते हुए भी गाता है और मौर नाचते हुए भी रोता है ये जिन्नगी का फंडा है बॉस दुखो वाली रात निंद आती नहीं और खुशी की रात में कौन सोता है इश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता जो चूट जाए वो संकल्प नहीं होता हार को लक्ष से दूर ही रखना क्योंकि जीतने का कोई विखल्प नहीं होता जिन्दगी में दो चीज़े हमेशक टूटने के लिए होती है सास और साथ सास टूट जाए तो इनसान एक ही बार मरता है लेकिन किसी का साथ चुट जाए तो इनसान पल-पल मरता है जीवन का सबसे बड़ा आप्रा किसी की आखो में आसू आपके वज़े से होना और जीवन की सबसे बड़ी उपलब्दी किसी की आखो में आसू आपके लिए होना जिन्दगी जीना आसान नहीं होता बिना संगर्ष कोई महान नहीं होता जब तक ना पड़े पत्थरों की चोट पत्थर भी भगवान नहीं होता जर्रोत के मुताबिक जिन्दगी जियो खोईशों के नहीं क्योंकि जर्रोते भकिर के भी पूरी हो जाती है और खोईशे बास्चाओ की भी आधुरी ही रह जाती है मनुष्य सुबह से शाम तो पूतना ही ठकता है जतना की कोद और चिंता के एक्शन से ठकता है दुनिया में कोई भी चीज अपने आप के लिए नहीं होती दर्या खुद अपना पानी नहीं पीता पेर खुद अपना फल नहीं खाता फूल अपने खुश्ब अपने लिए नहीं भी खेता मालूम है क्यों? क्योंकि दूसरे के लिए जिना ही जिन्दगी है मांगो तो अपने रब से मांगो चो दे तो रहम ना दे तो किसमत लेकिन दुनिया से हरगिज मत मांगना क्योंकि दे तो ऐसा ना दे तो शर्मिन्दगी कभी भी कामयावी को दिमाग में और नाकामयावी को दिल में जगा मत देना क्योंकि कामयावी दिमाग में घमंड और नाकामयावी दिमाग में माईशी पहरा कर दीती है कोन देता है उम्र भर का साथ लोग तो जना जय में भी कंदे बदल बदर कुल्चरते है कोई विक्ति कितना भी महान क्यों न हो आखे मुंद कर उसके पीछे न चले यदि इश्वर की एसी मन्शा होती तो हर प्रामे को वो आख नहीं देता दोस्तो अगर मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करो शेर करो, कमेंट करो और इस चानल पर अगर आप नहीं हो तो इस चानल को सब्सक्राइब करो धन्यावाद दोस्तो जहीं बंद्यमात्रम